हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे ऑनलाइन क्लासेस के बारे में। ऑनलाइन क्लास का लेटर यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी कर दी गई है। इस बार भी लॉकडाउन लग गया है, इस कारण से सिर्फ ऑनलाइन पढ़ाई का ही स्कोप बचा है। ऐसे जनरल रेगुलर समय में क्या होता है कि ऑफलाइन क्लासेस और ऑनलाइन क्लासेस दोनों संभव है, लेकिन लॉकडाउन में सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस, ऑफलाइन क्लास का परमिशन नहीं है। कोविड के नियमों का पालन करना होता है। तो इसके लिए कैसे क्या करना है, तो क्या आदेश है और कैसे आप पढ़ने का लाभ ले पाएंगे, कैसे आप ऑनलाइन लिंक से जुड़ेंगे, इन सब के बारे में विस्तार से समझने के लिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहेंगे तो आप ज़रूर समझ जाएंगे कि Study Material वगैरह कैसे आपको मिलेगा, कैसे आप लिंक करके जुड़ सकेंगे, टीचर से कैसे लाइव क्लास का लाभ ले पाएंगे। तो पहले इसको देख लेते हैं, पेपर में भी खबर दिया हुआ है समझ करके। तो अभी हाल ही जो समय में 21-24 सत्र में BA first year, BA, BSc, BCom सबका फर्स्ट ईयर में एडमिशन हुआ है, पूरा कंप्लीट हो गया। अब 21 January तक जो है लॉकडाउन भी लगा हुआ है, आगे भी बढ़ने की संभावना है। तो इसलिए देरी ना करते हुए 17 तारीख से यानी कल से ही ऑनलाइन क्लास किसी भी सूरत में चालू करने का प्रयास किया जा रहा है। ये कहा गया है कॉलेज को कि आप इसको चालू करवाइए। और पिछले साल चूँकि बीस उन्नीस से शुरू हुआ है तो बीस से लॉकडाउन और ऑनलाइन का काम शुरू हुआ है बीस में इक्कीस में। तो इस बार कहा गया विशेष रूप से देखिए कि Study Material अपलोड नहीं कराना है, यानी इस पर ढेर जोर नहीं डालना है। सब लोग क्या करते हैं कि हाथ का लिखा हुआ नोट्स या किसी तरह का पीडीएफ, वेबसाइट का बुक वो लोड करके छोड़ देते हैं। अब स्टूडेंट पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, स्टूडेंट समझा कि नहीं समझा, किसी को कोई मतलब नहीं है। इसलिए ये कहा गया कि अब Study Materials अपलोड नहीं करना है, उस पर जोर नहीं देना है, तब तो अब लाइव क्लासेस कराने के लिए जोर देना है। और इसके लिए विभिन्न एप्लीकेशन का ऐप, जो मोबाइल ऐप होता है, उसका प्रयोग करना है। जैसे कि जूम बहुत फेमस हुआ, गूगल मीट है, और भी कई एप्लीकेशन आ गया है बाज़ार में, गूगल के प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। और टीचर्स स्टूडेंट्स सबको जो उपलब्ध हो उसी एप्लीकेशन पर यूज करना है क्लास को। यूट्यूब पर भी आसानी से लाइव क्लासेस की जा सकती है। तो जिनको जिस पर सहूलियत हो वो करना उनके लिए उचित होगा। जैसे कि हम भी जो है यूट्यूब पर लाइव क्लास करते हैं तो हमको यूट्यूब आसान बुझाता है, किसी को जूम आसान लगता है, किसी को गूगल मीट आसान लगता है। तो जिनको जैसे सुविधा हो वैसे लाइव क्लास लेना है। स्टूडेंट्स का इसके इसमें क्या फ़ायदा होगा ये समझते हैं ना कि लाइव क्लास जब होगी तो उसमें दोनों तरफ से ये काउंटर क्वेश्चन भी होता है। जब हम पढ़ा रहे हैं तो स्टूडेंट से रिस्पांस भी लेते हैं, तब वो पढ़ाई पक्की मानी जाती है, तब वो क्लासरूम का इफेक्ट देगा। नहीं तो ऐसे क्या होता है कि वन वे पढ़ाई हो जाती है। ऐसे जूम और गूगल मीट में तो स्टूडेंट को भी बोलने का मौका मिलता है, लेकिन यूट्यूब में थोड़ा सा कमी हो जाती है कि बोलने का मौका नहीं मिलता है। लेकिन स्टूडेंट कमेंट के माध्यम से यहाँ भी पूछ सकता है और उसका जवाब टीचर्स ज़रूर देते हैं। तो ये बात यहाँ पर बताई गई थी। इसमें कहा गया कि जो भी सब्जेक्ट में एडमिशन वगैरह हुआ है तो उसके बारे में बात हुई है। हमको आज पढ़ाई के बारे में बात करनी है। तो पढ़ाई के बारे में देखिए, चौदह तारीख का ये लेटर आया है। इसमें कहा गया है कि इक्कीस तक बंद है तो सभी को ऑनलाइन क्लास कराना है। इसमें आप विशेष नहीं देखेंगे, लेकिन इसी दिन दूसरा लेटर फिर से जारी हो गया कि वो जो पहले लेटर जारी किया गया है उसको निरस्त किया जाता है और दूसरा लेटर में कहा गया है कि 50 परसेंट उपस्थिति के साथ ऑनलाइन कार्य का शिक्षण कार्य करना है ऑनलाइन माध्यम से 50 परसेंट उपस्थिति करना है। यानी कि अगर किसी विभाग में हम लोग एक ही शिक्षक हैं तो एक दिन पढ़ाना, एक दिन नहीं पढ़ाना है, इसको पचास परसेंट कह सकते हैं, यही तरीका हो सकता है। किसी विभाग में दो टीचर है तो एक शिक्षक आज जो पढ़ाएंगे वो कल नहीं पढ़ाएंगे, परसों पढ़ाएंगे, और आज जिसने नहीं पढ़ाया है वो कल पढ़ाएंगे। तो इस तरह से स्टूडेंट को दोनों टीचर का अल्टरनेट करके लाभ मिल जाएगा। तो ऑनलाइन में फिफ्टी परसेंट उपस्थिति भी दिखाना है। आ, कहा तो जा रहा है कि उपस्थिति करना है तो डिपार्टमेंट आना चाहिए, लेकिन डिपार्टमेंट में तो विशेष सुविधा है नहीं, ऑनलाइन के लिए नेटवर्क वगैरह भी इशू है, लेकिन इसके लिए कोई इसमें कहीं बताया नहीं गया है। तो अभी व्यवहारिक बात हो जाती है कि कैसे ऑनलाइन क्लासेस होगी। तो इसमें संपन्न हो गया है एडमिशन, तो विशेष रूप से पार्ट वन के जो विद्यार्थी हैं उसके लिए क्लास अनिवार्य किया जा रहा है। ये बताना है कि विद्यार्थी का भी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। यहाँ लेटर में यही स्पष्ट किया गया है कि स्टूडेंट को भी, स्टूडेंट को हमें कभी जोर नहीं दिया जाता था, टीचर स्टाफ इसके लिए पचास परसेंट उपस्थिति की बात की गई है। यहाँ पर कहा गया है कि ऑनलाइन माध्यम से शिक्षकों के साथ जो है छात्र छात्राओं का भी शिक्षण कार्य पचास परसेंट उपस्थिति के साथ कराना अनिवार्य है, सुनिश्चित करना है इसको। तो कॉलेज वाले अब कैसे दे पाएंगे स्टूडेंट को सूचना और स्टूडेंट को कैसे जोड़ेंगे, उनका कैसे ऑनलाइन रिकॉर्ड होगा, इसके लिए यूट्यूब पर हम लोग कई तरह के एप्लीकेशन का प्रचार सुनते हैं, लेकिन वो सब परचेज करना पड़ता है, खर्च करना पड़ता है। अब कॉलेज प्रशासन अगर करे तभी यह संभव है, क्योंकि ऑनलाइन रिकॉर्ड करना कि कितने लोग उपस्थित हुए, ऐसे गूगल मीट पर करेंगे और हाज़िरी लगाएंगे तो अटेंडेंस बनाते बनाते ही टाइम ख़त्म हो जाएगा, फिर पढ़ाई कैसे होगी।
तो थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जब 2020 में ऑनलाइन क्लास का शुरुआत किया गया था तो उस समय ये भी मुश्किल लग रहा था, आज सब ऑनलाइन का काम करने लगे हैं। तो इसी तरह से आज 50 परसेंट उपस्थिति की बात हो रही है, मुश्किल लग रहा है, कुछ समय के बाद वो भी आसान लगने लगेगा। इसलिए शुरू में घबराना नहीं है, ये आसान तुरंत हो जाता है, काम करने पर निर्भर करता है। तो अब जो है हम लोग चलते हैं यूट्यूब पर, तो हम लोग लाइव देख ही लेते हैं क्लास को, रिकॉर्डेड रहता है तो बाद में भी देख सकते हैं। लेकिन हमारे कॉलेज के वेबसाइट पर जो मटेरियल डाला गया है पिछले साल, और अब अगर कोई Study Materials डालेगा तो कहाँ पर डालेगा, इसको कैसे देखते हैं, तो इसके लिए हम एक ब्राउज़र खोलते हैं क्रोम, और चलते हैं Study Material को देखने के लिए कि कैसा दिखता है, वहाँ पर कैसे हम पहुँच सकते हैं और कैसे उसका हम लाभ ले सकते हैं। तो चलिए हमारे साथ क्रोम ब्राउज़र पर। सबसे पहले आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है, ओके। और उसके बाद आपको एम वी कॉलेज खोलना है। एम वी कॉलेज देखिए सर्च में है मेरा, M V college Buxar dot O R G dot main है ये, ठीक है। इस पर खोलना है। इस पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर देखिए स्टूडेंट जोन आपको दिखेगा, आपको स्टूडेंट लॉगिन, आप सब बढ़िया से देख लीजिए, इसमें पढ़िएगा, ये हेडिंग है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, इसको नहीं खोलना है। आप स्टूडेंट जोन में यहाँ देखिएगा, इसको खोलेंगे, स्टूडेंट जोन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा Study Material. देखिए इसमें स्टूडेंट से संबंधित नोटिस भी रहता है, सारा नोटिस यहाँ पर भी रहता है। और उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए स्टडी मटेरियल्स मिलेगा, Study Materials, तो इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको आपके सामने देखिए यहाँ पर डिपार्टमेंट वाइज सारा डिटेल्स आपको है। Veer Kunwar Singh Ara e learning link, पहला जो है ये जो लर्निंग आप लिंक देख रहे हैं, इससे आप देख सकते हैं कि बी के एस यू आरा का जो लर्निंग लिंक है वहाँ पर जो मटेरियल्स डाला गया वो यहाँ पर से आप देख सकते हैं। उसके बाद ये एम वी कॉलेज का सारा डिपार्टमेंट्स वाइज जो है Study Materials आपको मिलेगा, जैसे डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी है तो साइकोलॉजी के डिपार्टमेंट का जो नोट्स है यहाँ पर उपलब्ध है। डिपार्टमेंट ऑफ पोल साइंस है, डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री है, डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश है, डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी है, डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स है, डिपार्टमेंट ऑफ फिलॉसफी है, यहाँ पर मेरा है। तो इस तरह से सभी सब्जेक्ट का यहाँ पर लिंक दिया हुआ है। आपको, आप जिस सब्जेक्ट के विद्यार्थी हैं इस पर लिंक करके आप जा सकते हैं, आपका वहाँ पर प्रॉपर नोट्स दिया हुआ है। हो सकता है कि अभी नोट्स मिक्स हो तो आपको थोड़ा लोड करके देख लेना है कि वो किस पार्ट का है, कौन सा पेपर का है, आप किस सब्जेक्ट के विद्यार्थी और किस पेपर के का आपको तैयारी करना है, उसी हिसाब से आपको पढ़ना है। और गेस्ट टीचर भी कुछ दिया हुआ है। फिर साइंस में देखिए दिया हुआ है डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, इसमें अलग अलग टीचर हैं, गेस्ट भी टीचर हैं और परमानेंट टीचर भी हैं, वो आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री, फिर department of mathematics, department of botany, department of zoology, department of BCA, BBA, इतने क्लास एमवी कॉलेज Buxar में चलते हैं। तो इसमें जो है आपको क्या करना है कि जिस सब्जेक्ट के आप विद्यार्थी हैं उसको क्लिक करना है और उसके बाद आप अंदर चल जाएंगे। जैसे कि हम फिलॉसफी के हैं तो फिलॉसफी में जाएंगे, तो फिलॉसफी डिपार्टमेंट में हमने जो नोट्स डाला है वो यहाँ पर आपको मिलेगा। तो मेरा नोट्स जो है मैक्स कम से कम नोट्स ही थोड़ा सा है और ज़्यादातर वीडियो लिंक है। देख ले, देख रहे हैं यहाँ पे, पे BA part one paper one philosophy honours का पेपर है पार्ट वन का, उसका कुछ टॉपिक्स यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है और कुछ में डिटेल्स नहीं दे पाए थे, तो इसको क्लिक करेंगे तो हमारे यूट्यूब चैनल पर ही आएंगे और यहाँ पर वो संबंधित वीडियो है जिस, जिस पर आप हमारे वीडियो कभी देख रहे हैं RBS CLASSES Buxar पर, उसी का ये लिंक है। पार्ट टू का, पार्ट वन का ही पेपर टू, फिर पार्ट टू का पेपर थ्री, उसके अलग-अलग यहाँ पर आप टॉपिक्स देख रहे हैं जिस पर हमने पढ़ा कर इस पर लोड कर करके रखा है। ये पिछले लॉकडाउन में ही ये सब डाला था हमने। फिर पार्ट टू का पेपर फोर है ये, और यहाँ पर पेपर थ्री आपने देखा। तो फिर पार्ट थ्री का paper five, six, seven, eight, तो ये इतना डाला हुआ है। और फिर इस लॉकडाउन में यही नोटिस फिर से आया है कि आपको ऑनलाइन मटेरियल डालना है तो डालेंगे भी, लेकिन मैक्सिमम वीडियो लिंक डालना है और पढ़ाना है, जैसे जूम पर, गूगल मीट पर या यूट्यूब पर लाइव क्लासेस करने हैं, ये आदेश है। तो इसका पालन सभी विभाग संभवतः करेंगे और उससे आप जुड़ करके लाभ ले सकते हैं और लेना चाहिए। अब जैसे कि आप साइकोलॉजी डिपार्टमेंट में चल जाते हैं तो यहाँ भी आपको देखिए इसका अलग से नोटिस भी मिलेगा, सिलेबस भी दिया हुआ है। यहाँ पर पीजी डिपार्टमेंट भी है, तो पीजी सेमेस्टर का सेमेस्टर वाइज यहाँ पर डाला हुआ है। तो इसमें आपको देख लीजिएगा कि बीए का है कि नहीं, या मैक्सिमम पीजी का ही दिख रहा है। तो बीए का भी इस पर डाला जाएगा मेरे ख्याल से, जैसे चूँकि अभी एडमिशन हुआ है और नोटिस में उसी के बारे में कहा गया है तो यहाँ तो सब पीजी का ही है आ, लेकिन पूरा देख लीजिएगा, थोड़ा सा बीए का भी है। देखिए यहाँ से आधा के बाद बीए का फिर शुरू होता है, BA part one, honours part one. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यूजी का भी पीजी का भी है। यूजी मतलब बीए वाला ग्रेजुएशन लेवल का। तो सबका नोट्स है, इसको एक बार लोड करके क्लिक करके देख लीजिएगा, उसके बाद पढ़कर इसका लाभ उठाइएगा। ये हमेशा चेंज होते रहेगा, इसमें ऐड होते रहेगा, नया नया नोटिस इसमें आते रहेगा और उसके आधार पर फिर आप जा सकेंगे। इसमें लोग नोटिस देंगे कि अगर लाइव क्लास किसी ढंग से अलग ढंग से करना है इस साल, तो वो इसी में नोटिस जो ऊपर दिया हुआ है इसमें आपको मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर नोटिस है, तो नोटिस में जाकर पढ़ेंगे आप तो समझ में आएगा कि क्या है। तो अलग-अलग नोटिस को अभी हमको पढ़ना नहीं है, इसलिए हम उस पर नहीं जा रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो लिंक का लाभ उठाएं। इस तरह से आप सबने देखा कि क्रोम ब्राउज़र पर हम लोग आकर के Study Materials का लाभ ले सकते हैं। इस यही सूचना जो है अलग-अलग कॉलेज का भी है। आप चाहें तो ऑनलाइन में एक ये फ़ायदा उठा सकते हैं कि अलग-अलग कॉलेज के वेबसाइट पर भी अलग-अलग टीचर्स अपना अपलोड किए हुए हैं डॉक्यूमेंट्स को, अपना मटेरियल्स को। तो ऑफलाइन क्लास में सिर्फ अपने टीचर से पढ़ सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन में आप किसी भी टीचर से पढ़ सकते हैं। ये लाभ आपको इस ऑनलाइन का मिल रहा है। आप अलग-अलग कॉलेज के वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, अदर यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर भी जाकर के चेक कर सकते हैं। अगर आप में पढ़ने की ललक ललक हो तो कहीं से भी आप लाभ उठा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस लॉकडाउन में भी खाली समय में बैठकर टाइम पास नहीं करेंगे, पढ़ाई का एक नया जरिया अपना करके अपना स्कोप बढ़िया करेंगे। इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। मिलते हैं फिर दूसरे वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ। धन्यवाद।